आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास भी है वीवो का फ़ोन और उसमें आपका कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस Connect Nahi Ho Raha Hai या आपका फ़ोन किसी और डिवाइस से कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को हम ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। देखिए, इसके तीन चार तरीके हैं जिससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। सबसे पहला तरीके में आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करना है, यानी कि रीस्टार्ट कर देना है। इससे आपकी दिक्कत ठीक हो सकती है और आपका जो ब्लूटूथ है वो कनेक्ट हो जाएगा। अगला स्टेप है, यहाँ पे आपको जो अपना ब्लूटूथ है फ़ोन के ब्लूटूथ में जाना है। यहाँ पे आपको अपने ब्लूटूथ का नाम चेंज कर देना है। यहाँ पे आपके ब्लूटूथ का नाम वीवो कुछ करके होगा या कुछ भी होगा, तो इसे आप डाल यहाँ से हटा के इसे आप अपना नाम डाल दीजिए। तो मैं अपना नाम डाल देता हूँ विकास और यहाँ पे रीनेम कर देता हूँ। ऐसे आप अपना नाम डाल दीजिए और अब कनेक्ट करने की कोशिश करिए, हो जाएगा। इसके अलावा तीसरा तरीका है, जिस डिवाइस से आप कनेक्ट कर रहे हैं उसको एक बार बंद करके चालू करें, जैसे कि कोई ब्लूटूथ स्पीकर या ब्लूटूथ ईयरफोन, तो भी आपका यहाँ पे बंद या चालू करने के बाद आपका ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट हो जाएगा। और एक लास्ट तरीका जिससे आपकी दिक्कत हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी, आपको जाना है वीवो मोबाइल की सेटिंग में, नीचे आपको आना है, यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम, इस पे टच करें। यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन, इस पे टच करें, ऐसा पेज आपके पास आ जाएगा। अगर यहाँ नहीं मिलता है तो सेटिंग में जाके सिंपल इस डब्बे में ऊपर सर्च करें रीसेट। रीसेट आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। चिंता मत करिए, आपको कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। यहाँ पे आपको मिलेगा reset wifi mobile and Bluetooth, इस वाले पे ही टच करिएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग। रीसेट सेटिंग पे टच करने के बाद अपना जो पैटर्न लॉक है उसे डाल दीजिए और आपके फ़ोन का जो ब्लूटूथ है वो ठीक हो जाएगा। चाहें तो आप ट्राई कर सकते हैं इसे। और वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।